नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है dj audiotechnology में। और दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं Ahuja की। तो दोस्तों Ahuja के आज हम कई सारे प्रोडक्ट देखने वाले हैं और साथ ही इनके जो न्यू प्रोडक्ट लॉन्च हुए हैं वो भी हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आप ये video को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करें और यदि आप ये video को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एवं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों करते हैं video को स्टार्ट। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं Ahuja के स्टॉल पर और चलिए हम देखते हैं इनके कुछ प्रोडक्ट। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एक 12 इंची का बॉक्स रखा हुआ है, या देखिए Ahuja का, और इसका मॉडल नंबर है एस पी एक्स 710। तो दोस्तों ये 600 वाट का एक कॉलम है और इसमें जो 12 इंची के दो स्पीकर और एक एच एफ लगा हुआ है दोस्तों। ये देखिए आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया फिनिशिंग है दोस्तों Ahuja की। और यहीं पास में आपको एस आर एक्स 510, ये 400 वाट है, इसमें दो स्पीकर 15 इंची के लगे हुए हैं और इसमें एक एच एफ लगी हुई है दोस्तों। और साथ ही यहाँ पे आपको एक और देखने को मिल जाता है एस पी एक्स 1510। तो दोस्तों ये एक 1300 वाट का कॉलम है और देखिए आप यहाँ पे इसकी डिटेल्स मेंशन की हुई है, इसमें डिटेल डली हुई है दोस्तों। और यहाँ पे आपको एक न्यू लॉन्च अभी अभी जो लॉन्च हुआ है swx 3100 subwoofer दोस्तों, ये Ahuja ने अभी अभी लॉन्च किया है, ये देखिए। और इसका जो पिक पावर रहने वाला है 6000 वाट रहने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे एक आपको सिंगल सब देखने को मिल जाता है, एक सिंगल 18 इंच का subwoofer है दोस्तों, swx 1510 का मॉडल नंबर है। ये एक सिंगल बेस है subwoofer. तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें भी आपका 1500 वाट का स्पीकर लगा हुआ है। और दोस्तों क्वालिटी है जो काफ़ी, इसकी भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। और मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है Ahuja का Linearray है ए एल एक्स 11000 और ये एक, 1000 वाट का Linearray है दोस्तों। और साथ ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है एक स्टेज मॉनिटर, इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए इसका मॉडल नंबर है चार सौ पचास P S M S M S चार सौ पचास पी। और दोस्तों ये जो मॉनिटर है ये एक एक्टिव मॉनिटर है, इसमें आपको अलग से amplifier लगाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, इसमें amplifier इसके साथ ही है। तो चलिए दोस्तों मैं इनके कुछ और आपको प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पे एना सीरीज के फाइबर वाले बॉक्स लगे हुए दोस्तों, ये देखिए एना सीरीज के हैं। यहाँ पे आपको 15 इंची और 12 इंची के दो बॉक्स देखने को मिल जाते हैं।
और मैं आपको पीछे से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हमारा स्टेज मॉनिटर जो कि एक्टिव है, इसमें आपको amplifier लगाने की ज़रूरत नहीं है अलग से। तो दोस्तों अब हम फाइनली देखने वाले हैं Ahuja के न्यू स्पीकर जो कि है आपका 18 इंच का। और दोस्तों आप देख सकते हैं 2000 वाट का स्पीकर है, डुअल मैग्नेट के साथ आता है दोस्तों, एल अट्ठारह एस डब्ल्यू दो हज़ार। और Ahuja ने काफ़ी दिन बाद दोस्तों 2000 वाट का स्पीकर मार्केट में लेके आया है। इसकी Ahuja को काफ़ी ज़रूरत थी दोस्तों, कहीं ना कहीं Ahuja जो चलाते हैं दोस्तों उनके लिए बड़े स्पीकर नहीं मिल पाता था Ahuja का, इससे वो कहीं ना कहीं निराश थे। अब Ahuja के जो ग्राहक हैं दोस्तों उनको काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई होगी इस बात की कि अब उनके पास भी Ahuja का 2000 वाट का स्पीकर आ चुका है दोस्तों। और ये देखिए यहाँ पे इसका पीक पावर दोस्तों जो है वो चार हज़ार वाट का रहने वाला है और आर एम एस पावर जो है वो 2000 वाट की रहने वाली है। और दोस्तों इसकी बात करें हम कोन की, तो इसमें नॉन फ्रेश कोन यूज करी गई है दोस्तों। और इन सारी डिटेल मेंशन करी है। और देखिए दोस्तों मैंने इसको दबा के देखा तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, नॉन फ्रेश कोन है दोस्तों। और इसकी चेसी के ऊपर भी Ahuja की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों कुछ लोगों के सवाल रहने वाले हैं कि इसको ख़रीदें या ना ख़रीदें, तो दोस्तों आप पहले इसकी टेस्टिंग सुन लेना, इसके बाद आप इसको ख़रीद सकते हो, क्योंकि अभी मैंने इसको सुना नहीं है तो मैं कुछ कह नहीं सकता दोस्तों अभी। और इसके देखिए एक 1800 वाट का न्यूडियम स्पीकर है दोस्तों, 1800 वाट, साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल लेने वाली है। और इसकी काफ़ी ज़रूरत थी दोस्तों Ahuja को, क्योंकि मार्केट में इसके स्पीकर नहीं थे न्यूडियम और बड़े स्पीकर। तो दोस्तों फाइनली अब हमको बड़े स्पीकर Ahuja के भी देखने मिलेंगे मार्केट के अंदर। और क्वालिटी क्या रहने वाली है वो तो हमें इसकी टेस्टिंग के बाद ही पता चल पाएगा दोस्तों। तो चलिए मैं आपको और इसके स्पीकर दिखाता हूं दोस्तों। ये रखा है इसका 1500 वाट, जो अभी अभी ये भी न्यू लॉन्च हुआ है, और वो बाहर जो subwoofer रखा है उसके अंदर ये स्पीकर का यूज किया हुआ है दोस्तों। ये 1500 वाट का स्पीकर है, एल अट्ठारह एस डब्ल्यू पंद्रह का मॉडल नंबर है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, इन्होंने जो इनके स्पीकर है दोस्तों, इनकी चेसी पर भी इन्होंने Ahuja की ब्रांडिंग कर रखी है दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो इससे क्या है, Ahuja के कस्टमरों को भरोसा रहेगा कि हमने सही प्रोडक्ट ख़रीदा है दोस्तों। और ये देखिए इसका है एल पंद्रह एम बी नौ सौ, ये एक पंद्रह इंची का स्पीकर है दोस्तों Ahuja का। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक पंद्रह इंची का साढ़े छः सौ वाट का स्पीकर देखने को मिल जाता है Ahuja का। और इधर साथ ही आप देख सकते हैं ये है अपना एल पंद्रह और ये देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पीकर लगे हुए हैं दोस्तों Ahuja के, आप देख सकते हैं। और इधर कुछ आपको एच एफ ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं Ahuja के। और इधर कुछ भाई लोग हैं जो उनको उठाकर देख रहे हैं स्पीकर को। काफ़ी बढ़िया बात है दोस्तों, हमको फुल तरीके से संतुष्ट होने के बाद ही कोई भी प्रोडक्ट लेना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट होता है दोस्तों डीजे के सामान के अंदर। और ये देखिए यहाँ पे आपको एल एक्स छः हज़ार एक amplifier देखने को मिल जाता है Ahuja की तरफ से। और ये देखिए इसकी पूरी डिटेल दी हुई है दोस्तों, आप देख सकते हैं, video को पाउस करके देख सकते हैं। और इसको आप पाउस करके देख लें दोस्तों, और या फिर आप अपने नज़दीकी डीलर के पास जा सकते हैं, वहाँ पे आपको यदि इसकी टेस्टिंग भी सुनना है तो आप जाके टेस्टिंग भी सुन सकते हैं। और आपको यदि ख़रीदना है तो आप अपने नज़दीकी डीलर के पास जाएँ दोस्तों। और आपको हर कहीं से नहीं लेना है, आपको डीलर से ही लेना है Ahuja का amplifier. और ये देखिए दोस्तों एल एक्स छिहत्तर सौ एक और amplifier रखा है दोस्तों। एल एक्स सीरीज है, काफ़ी अच्छी सीरीज है दोस्तों Ahuja की। और आप देख सकते हैं ये, ये खास करके subwoofer चलाने के लिए amplifier है दोस्तों। और इधर आपको एक देखने को मिल जाता है एल एक्स पैंतालीस सौ। ये दोस्तों पूरी ही एल एक्स सीरीज के amplifier लगे हुए हैं यहाँ पे। और इसका आप आउटपुट वगैरह भी देख सकते हैं दोस्तों, पाउस करके देख लेना। और चलिए अब हम आगे की ओर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये एल एक्स सीरीज के लगे हुए थे और हम सबसे पहले कुछ इनके कॉर्डलेस माइक की बात करेंगे और कुछ कॉन्फ्रेंस माइक यहाँ पे रखे हुए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉर्डलेस माइक और कुछ कॉन्फ्रेंस माइक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको हैंडी हेल्ड और लेपल माइक दोनों ही देखने को मिल जाते हैं। और इधर कुछ आपको वायर वाले माइक भी देखने को मिल जाते हैं Ahuja के। और दोस्तों ये माइक मुझे काफ़ी दिनों बाद दिखा, तो काफ़ी एंटिक माइक है दोस्तों, काफ़ी समय पहले ये माइक चला करते थे। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ और माइक देखने को मिल जाते हैं, पोडियम माइक वगैरह यहाँ पे आपको देखने को। और यहाँ पे दोस्तों आपको Ahuja का यूनिट देखने को मिल जाता है। और ये देखिए एल एम टी ड्राइवर भी रखा है यहाँ पे, A U fifty X T इसका मॉडल नंबर है। और यदि आप दोस्तों एल एम टी ड्राइवर लेते हैं तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा आप Ahuja का ही लें, अदर किसी में ना उलझें, अच्छा रहेगा आपके लिए। काफ़ी अच्छे होते हैं एल एम टी ड्राइवर Ahuja के। और इधर आपको कुछ छोटी जो पी ए हैं वो मिल जाते हैं, amplifier छोटे ढाई सौ वाट, डेढ़ सौ वाट, साठ वाट।
ये आपको हॉर्न चलाने के लिए काफ़ी बढ़िया amplifier है दोस्तों। ये ज़्यादातर amplifier हॉर्न के लिए ही होते हैं। और यहाँ पे देखिए दोस्तों बी टी जेड, ये काफ़ी पॉपुलर amplifier है Ahuja का। और इसका बी टी जेड दस हज़ार इसका मॉडल नंबर है। दो चैनल का amplifier है दोस्तों। और Ahuja है तो दोस्तों क्वालिटी की तो क्या ही बात करें। और यहाँ पे आपको एक और देखने को मिल जाता है Ahuja का एस एस ए दस हज़ार, ये एक सिंगल चैनल का amplifier है दोस्तों। ये amplifier मैं काफ़ी पहले चलाया करता था दोस्तों, काफ़ी बढ़िया amplifier है। और इधर आपको ये 400 वाट का एक amplifier देखने को मिल जाता है और साथ ही कुछ आपको छोटे amplifier यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों चलिए यहाँ पे कुछ आपको छोटे बॉक्स देखने को मिल जाते हैं Ahuja की तरफ से, और कुछ ट्रॉली वाले बॉक्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, मिक्सर और ये वही है ना सीरीज के लगे हुए हैं बॉक्स। और दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाते हैं कुछ ट्रॉली वाले स्पीकर, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे एक टावर स्पीकर भी देखने को मिल जाता है आपको, एक subwoofer और टावर स्पीकर। और यहाँ पे आपको कुछ मिक्सर भी यहाँ पे मिल जाएंगे Ahuja के। और चलिए हम देखते हैं और कुछ। ये दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ पे कुछ मिक्सर देखने को मिल जाते हैं Ahuja की तरफ से, बारह चैनल, सोलह चैनल और स्प्लिटर, यहाँ पे स्प्लिटर और क्रॉसओवर वगैरह भी Ahuja के मिल जाएंगे आपके लिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। और दोस्तों यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और यदि आपने फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। और मैं दोस्तों ऐसी video लाता रहूँगा आपके लिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।